तो एक तरफ कोड़नी उप्चुनाव का मौका है, दूसरी तरफ गिरिराज सिंग ने धरम परिवर्तन धर्मांतरन को लेकर सवाल खड़े किया है, तो वहीं समराज चौधरी ने सिधे-सिधे सरकार पर हमला बोला है और गंभीर रूप से तीखे हमले किया है, हमारे साथ हमा पहली बार बीजेपी के लिए नहीं है, बीजेपी बहुत पहले से धरमांतरन का मुद्दा हमेशा हर एक राज़े में उठाती है, लेकिन अब विपक्ष में आ गई है, पहले ये सरकार में जबती, जिसको मारे के साथ एंडिये में गडवनना था, तो उस तरीके के बाते पहनी करके, लेकिन पुर्वांचल इलाके में बार बार ये आता था, कि वहां एक संख्या बढ़ रही है, मतलब मुसल्मानों की संख्या बढ़ रही है, और हिंडियों की कम हो रही है, बीजेपी के सरकार में रहते हुए रामशूरत रहा है, उनका भी बार बार कहना था, पहले बयान दे देते हैं, लेकिन अब खुल के, कि विपक्ष में आ गाया है, धर्मानतर का मामला, ये जो एक दूल पकड़ता हुआ, कि धर्मानतर जिस तरीके से बिहार में हो रहा है, उस पर सरकार को ध्यान दे, लेकिन आलोक महता ने परसोब बयान दिया था, उन्होंन मुसल्मान से कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कटार पंत्री मुसल्मान जो दजवे हिंद लाना चाहते हैं, उनसे हमको दिक्कत है, जिस तरीके से देश में धर्मानतर जिस तरीके से पलायन हो रहा है, एक इलाके से, तो उसको लेकर कही न कहीं कि धर्या सिंग ने बहुत हमला पुला है सरकार पर, अलुक मेहतार ऑन्होंने बयान दिया कि अगर धर्मानतर अगर सिच्छा से किया जा रहा है, तो सरकार को कोई दिक्कत नहीं है, इस पर अब बीजेपी ने एक तरीके से हमला पोलते हुए सरकार पर, एक हमला बोला और कहा कि धर्मानतर न का मामला से, एक छोटी मोटी बात नहीं है जिस तरीके से सरकार जो मंत्री है और यह तरीके से कहाuldगIGHT देना चाहिए तो इसा होते रहेगा तो प्हार सरकार क्या जबाब देगी वहीं उन्हें ने कहा कि आगर एक मंत्री इस तरीकी का ब्यान देगा तो फिर वो कैसे कानुन विवस्था पहाल करेगा। क्योंकि उन्होंका बार बार जिसे कि हमें मुसलमानों से कुई दिकत ने, लेकिन कटरपंति जो है, जो चाहते हैं की इस तरीके के धर्मानतान हो और ऐसे बदलाव की जाए इसाई धर्म के बारे में उनने कहा कि अगर इसाई धर्म इस तरीके से कर रहे हैं तो कोई बोलने को तयार नहीं है इस पर लेकिन उनने कहा कि अगर हिंदूओं के साथ ऐसा हो रहा है तो कहिना कि यह बहुत दुर्भार कून है और एक मंत्री को इस तरीके का बयान नहीं देना चाहिए बिलकुल राजीव एक तरफ बिहार सरकार के मंत्री ऐसा बयान दे रहा है गरिराज सिंग इससे पहले भी मुद्दा उठा चुके है कि सीमांचल के जो इलाके हैं वहां की डेमोग्राफी वदल रही है और वहीं दूसरी तरफ समराठ चौधरी ने भरस्टाचार को लेकर और खासकर युवाओं को बर्गलाने का आरूप सरकार पर लगा है यानि बीजेपी कहीं से कोई कसद नहीं छोड़ना चाह रही है मिजसर लाक नोकरीयों का बादा कर दिया है लेकिन नोकरी देने का हो रहा है यहीं आज सीटेट की जिस तरीके से मुख मंतिर के कूड़नी पचार में जहां उनके साथ मारपिट हुई तो विपक्ष की तरफ से समनाट चोधरी बे आज एक तरीके से उन्होंने कहा कि सरकार केवल अपने लोगों पध्यान दे रही हैं उन्होंने कहा कि जो अध्यक्स तो बदल जाते हैं लेकिन रजिस्टार नलंदा से हैं वो नहीं बदलते हैं मतर्व कि है कि यह भरश्च चारी सरकार हैं और वरस्च काम कर रही है और केवल वाओं को बल्गलाया जा रहा है कि नोकरी मिल रही है लेकिन नोकरी के नाम के नाम पर बस ठगी की जा रही है क्योंकि अगर इतना है तो फिर से P.T. के पीटी के जो है एक्जाम है उनको कराया जा और पिटी का जो रिजर्ट है उसको कैंसिल किया जा लेकिन उनके बातें नहीं सुनी जा रही है और वही नेता प्रतिपक्ष मुझे सिनहा वहां जाते हैं वहां विवाओं से मिलते हैं उनका कहते हैं कि अगर कि अगर विपक्ष को मुद्दा सरकार दे रही है तो भुनाने में विपक्ष पीछे थोड़ी वड़ेगी यही बात है कि समराच चौधरी ने कहा विजय सिनहा ने विए तरीके से कहा वहां को सरकार में ठगा जा रहा है और देखिए उतने मिदान सभावी जो होने वाले हैं पास तारीकों तो उसमें कही न कहीं यह जो फैक्टर है जो आज सीट्रेट का जो मामला ने जो अभियरती वहां पहचे उनके साथ जो मारपिट हुई है तो यह कहीं न कहीं सरकार को यह तरीके से यह कड़़े में खड़ा करती है और सरकार अगर युवाओं के साथ इस तर करके तुर्ण तभी कहते हैं कि बताइए बंबूल का पेड़ रुपे में तो कहां से आम खाएंगे मतलब कि वहीं कहावत है कि अगर आप उन्हें जैसा कोई सा बाया वाला कहानी है कि अब सरकार मतलब विपक्ष है विसकार पर हमलावर है और जो भी कोई भी मुदा नहीं चल ना चाती वह ही वहाओ का मुदा तो ऐसे नहीं कि की 2020 में यह कहकर किया था यह चुरा परचार किया था कि वहाओ को आते आते हम नौकरी देंगे 10 लाख नौकरियां देंगे अब सरकार बन गई है 10 लाख तरफ चलने नहीं है कि हम करदेगे हम सवाल खड़ नहीं लिए तो जो अब हम जब विपक्ष में है करो पकड़ प्रतिष्ठा का प्रश्ण बन चुका है तो वहां किसकी हार और किसकी जीत सामने आती है इसका भी बिहार की जनता भी सबरी से इंतजार कर रही होगी हमारे साथ जड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद